हलो बचो कैसे हैं आप सभी अच्छे से हैं चलिए आगे चलते हैं मैं हिरो सिंग दावत पीजी टी इन कॉमर्स डिपार्टमेंट अब स्कूल एड्युकेशन हरियाना इन दनों बारवी कक्षा की अकाउंटेंसी विशे में हम चर्चा कर रहे हैं अकाउंटिंग और पार्टनर्शिव फंट्स फंडामेंटल्स साजेदारी के लेखांकन आधार गूत सिद्धान्त जिसमें आज हम चर्चा करेंगे टाइपस ऑप कैपिटल अकाउंट्स मैनेजर कमिशन इंटरस्ट ऑन लॉन रेंट पेड टू पार्टनर और इंटरस्ट ऑन कैपिटल्स चलिए प्रार्म करते हैं आज हम करेंगे टाइपस ऑफ पार्टनर कैपिटल अकाउंट्स यानि साजेदारों के पूंजी खाते कितने परकार से बनाए जाते हैं इससे पहले हम नहीं सीखा था ये एकपिटल अकाउंट था यह हम कर चुके हैं जिसमें को बाइब-डैलन्स वी-डी यानि ऑपनिंग बैलन्स जो इस साल में कैपिटल का बैलनस था वह है फिर जो उन्हें मिला है जैसे इंट्रेस्ट मिला हो दोनों को मिला है इंट्रेस्ट मान लीजी इंट्रेस्ट अन कैपिटल सेलरी है मान लेते हैं कि एक ही व्यक्ति को सेलरी मिली है कमिशन है दूसरे को मिला है इसी प्रकार से उन्हों ने जो drawing की थी worst के दौरान वो घटा दी और interest on drawing भी घटा दिया और last में balance CD बचे, यह हम कर चुके हैं, कर चुके हैं कि नहीं, याद है ना, तो हम यह कर चुके हैं, हम आज कर रहे हैं types of capital account, तो एक type तो यह हैं, इसको कहते हैं fluctuating capital method, fluctuating capital account fluctuate क्या होता है जैसे विजली कम जादा कम जादा हो रही कभी जादा हो जाती कभी कम हो जाती है करते हैं आज विजली में fluctuation बहुत है उतार चड़ा इसी परकार से आप गौर करें तो शुरू में capital तीस अजार थी अगर सरफ इंटरस्ट दे दिया जाए तो भी capital में change आ गया तीस तो नहीं रही बढ़ गई तीस मत तीन मत दो अगर आप सरफ ड्राइन कर लो तो भी capital घट गई कहने का मतलब है हर बात से कोई भी point जिससे पूंजी पर effect पढ़ता हूँ उसका असर यहां पर दिखाए देगा और आपकी पूंजी में बदलावा आ जाएगा जो पहले मेरी पूंजी 30,000 थी अब वो पूंजी 33 हो गई है clear है इसे कौन सा method कहते हैं इसे हम fluctuating capital method कहते हैं उमीद करता हूँ समझ में आ गया होगा या नहीं आप इस method को जानने से पहले ही यह कर चुके थे बस पता नहीं था कि इसका नाम क्या है इसका नाम क्या है fluctuating fluctuating मनला परिवर्तन सील या एस थाई भी कह देते हैं पूंजी खाता और विदी ठीक है बचो अब हम करते हैं दूसरी विदी इसमें एक थोड़ा सा जिन्होंने objection किया उन्होंने कहा कि मेरी पूंजी शुरू में 30 थी अब 33 हो गई कल को 33 का 35 38 हो जाएगी कभी वो 20 हो जाए में तोब कही बार हमेंगे वे कैपिटल ही याद नहीं रहेगी कि मेरी कैपिटल कितनी थी जैसे कि इसी बच्चे को साल में एक बार रोल नомबर दिया जाता है अब अगर उसका रोल न नूमबर मान लेते हैं कि 15 है और एक मैठेड बाद उसका रोल नमबर चेंज कर दिया है या हर class का सorit सॉरी हर सबजेट का जो teacher है, अगर उसे अलग-अलग रόλ नंबर दे तो उस बच्चे को कितनी कठना ही होगी। कि रॉल नंबर 15? Yes, Sir! अब अगले subject में रョल नंबर 18 है तो उसे बड़ी problem हूए है कि नहीं? इसी परकार से capital में जो शींच आता है कई बार हमें जो गूल कैपिटल है से क्षाते कि हमारी तो पुश Partner Ships में साजेदार चाहते हैं कि हमारी ऐके रहे और जो प्लस मा wes एक्ष्टा होता वह अलग होता तो उसको कहते हैं fixed capital method, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आपको दो account बनाने पड़ेंगे, जो आपने partners capital accounts बनाए है, उसके एक account की बज़ाए दो account, तो दो कैसे बनेंगे, एक में केवल capital रखी जाएगी, क्या रखी जाएगी, capital और केवल capital और कभी अगर capital ही addition लगाई जाए, और अत्रिक पूजी लाए जाए, या पूजी ही घर लेके जाए, तो उस capital account में plus minus करेंगे, और बाकी जो बच गया, जो से interest मिल रहा है, जो उने commission मिल रहा है, जो drawing कर रहे हैं, जो interest on drawing है, इस परकार की जो बाते हैं, इन सब को अलग account में रखेंगे, अब देखते हैं कैसे करते हैं, देखेंगे, हम यहाँ पर थोड़ा सा gap कर देंगे, यहां तक एक account बन जा लेगा, यह, यह मेरा एक अलग account हो गया, और इस से नीचे का एक अलग account बन गया है, इस account का नाम रखेंगे हम, फोड़ा सा और उपर रख देता हम इसको, यह लेज़े, यहां कर देते हैं, इसका नाम हो जाएगा current account, current accounts, चालू खाते हैं, A का account, B's account, A's current account, और B's current account, क्या किया, क्या किया हमने, कुछ नहीं किया, सिर्फ पूंजी को अलग रख दिया, और जो भी उसे प्लस माइनस मिले हैं, वो सब अलग करते हैं, यानि एक का नाम रहेगा capital account, और दूसरे का नाम रहेगा current account, कहां पर इनको segregate करेंगे, अलग-अलग करेंगे, केवल पूंजी या अत्रिक्ट पूंजी, इसमें आएगी, या पूंजी को ही घर लेके जाए तब इसमें आएगी, लेकिन बाकी, जो नॉर्मल ड्राइंग्स होती हैं, interest on drawings है, interest on capital है, salary है, कोई commission है, यह सब अलग account रहा जाएगा, उसको कहते हैं current account, ठीक है, कौन सा method हुआ, fixed method, तो आप याद कैसे रखेंगे, fluctuating में केवल एक ही account बनता है, उसका नाम होता है capital account, लेकिन अगर fixed method मनाय जाए, तो उसमें दो account बनते हैं, partners capital account और partners current account, ठीक है बच् की कुछ फरक नहीं है, हाँ, अब दो CD हो जाएंगे, यहाँ पर 30,000 हो जाएगा, यह 20,000 हो जाएगा, पर 30,000, 20,000, यहाँ पर रेखेंगे, 2 balance CD, 30,000, 20,000, बोले, clear है, लेकिन अब यह अलग हो जाएगा, अब क्योंकि 10 और 13,000, यह सिर्प 13,000, और यह पाँच और दू 7,000 हो जाएगा, फिर इधर भी यह 13,000 हो जाएगा, और यह 7 हो जाएगा, अब देखिए, यह 33 नहीं रहेगा, क्योंकि 8 और 2, 10 हो गया, 10 और 3, 13, 3 ही यहाँ हो गया, और यह जो 22 है, 22 नहीं रहेगा, 4 और एक पाँच, पाँच अलगो साथ, अब देखो ना, पहले 22 था, अब 22 की जगा, 20 कैप्टल हो गई, और 2 करेंट का बैलेंस हो गया, पहले यह 33 था, 30 कैप्टल हो गई, और 3 करेंट का बैलेंस हो गया, उमीद करता हूँ, आपको समझ में आ गया होगा, चलिए, अब हम आगे चलते हैं, कि कौन से मैथट का परियोग कब करें, यह भी तोर पे कोई हिंट नहीं है, कोई ऐसा संकेत नहीं है, यह ऐसी रकमे नहीं दे रखी, जिससे हमें लगे, इसका किसी पर्टिकुलर तरफ इशारा है, तो आप फलक्ट्टिंग मैथट का परियोग करेंगे, परिवर्तन सील पूंजी पद्यती का परियोग करेंगे, यानि एक ही capital account बनेगा, सब कुछ उसी में रहेगा, तो fixed कब करेंगे, यह important है, जब आपको opening balance में, अगर capital का और current balance दे दे, तो इस सारा उसने बिलकुल clear कर दिया है, कि यानि वो आप से current account बनवाना चाहता है, अर्थात fixed method का use करना चाहता है, clear है, मान लेते हैं कि उसने current balance नहीं पर दूसरा क्या इसारा करेगा, वो कहेगा कि साजेदारी में ये समझोता या ये तैह हुआ है, कि वो पूजी को स्थाई रखना चाहते हैं, या यू कह सकता है, कि वो पूजी में परिवर्तर नहीं करना चाहते हैं, या ये कह सकता है, कि वो अपनी पूजी बराबर रखन चाहते हैं या कम ज़्यादा जो भी कहें कि इस रेशो में रखना जाते हैं माल लेते हैं क्यों कहता है तीन दो में रखना जाते हैं तो बच्छों तीन दो में तो एक बार तो आप सेट कर सकते हो लेकिन अगर एक को इंटरस मिल गया दूसरे को नहीं मिला या कम मिल गया ज्य अगर कहता है कि वह भविश्य में अपनी फिक्स रखना चाहते हैं तो भी है सकता है वो कहता है कि अपनी पुझी बराबर रखना चाहते हैं जैसे इसकी 30 और 20 है बराबर रखने का मतलब हुआ कि इसको 10 वापस दे दो तो यहां पर 10 कैपिटल विड्रॉ हो जाएगी लेकिन आइंदा के लिए तो फिक्स हो जाएगी तो यहां पर आपको करेंट अपना है ठीक है बचो चलें आगे चलिए अब आगे चलते हैं मैनेजर को सुद्र लाप पर कमिशन देना क्यों देते हैं कमिशन जब मैनेजर को आप सेल्री दे रहे हो तो कमिशन क्या देना दो दो बेनिफिट क्यों दे देने पड़ते हैं सेली देने से कई बार सितिलता आ जाती है सितिलता मतलब सेली तो मिलनी है आप ज़्यादा काम करो चाहिए ना करो ऐसे में कई बार प्रोथसाह नहीं मिलता अच्छे काम करने वाले तो और कई बार कुछ लोग उसे चिड़ाते भी हैं कि देखिये आप इतनी मैंद करते हो तब भी आपको इतनी सेली मिलती है हम मैंद नहीं करते हैं या बहुत कम करते हैं तब भी हमें सेली बराबर मिलती है तो कई बार हतास भी करते हैं तो ऐसा ना हो लोग अपनी productivity ज़्यादा दिखाएं ज़्यादा काम करें इसके लिए मैनेजर को हमने सेल ली तो दी साथ में का मैनेजर यदि आप इतना काम कर देंगे इतना profit कमा के देंगे तो हम आपको extra commission देंगे आपकी सेल ली तो है पर अगर और आप एक limit से ज़्यादा profit कर दोगे या जितना profit करोगे हम उसका आपको इतना percent commission देगे इससे मैनेजर और उत्रुक्साद से और मेहनत से काम करेगा लगन से काम करेगा करेगा की नहीं क्योंकि सेल ली के साथ extra commission देग है चलिए तो अब commission हम कैसे देते हैं मैंने ज़र को दो तरीके से दे सकते हैं commission on profit before charging such commission यह commission घटाने से पहले के लाब पर commission और commission on profit after charging such commission और commission घटाने के बाद आए लाब पर commission अब समझाएंगे अब सम्झाएंगे अब एक्स्प्लेन करेंगे आपको commission on profit before charging such commission commission on profit before charging such commission यानि commission देने से पहले के लाब पर commission देना commission देने से पूर्व के लाब पर commission क्या मतलब निकला देखे एक बात तो यह ध्यान रखना यह manager है partner नहीं है लॉस अकाउंट में लिखा जाएगा जो आपका profit एंड लॉस अकाउंट होगा उसमें पे किया जाएगा चाहिए manager's salary हो manager's salary हो या to managers commission managers commission जो भी है वो उसे यहाँ दिया जाएगा माल लेते हैं 10,000 हमने उसको देना है और commission देना है क्योंकि अब तो हम commission की बात करें पर कहां देना है profit and loss round में profit and loss appropriation में नहीं क्लियर हुआ अब कैसे देंगे क्या देंगे माल लेते हैं कि हमारा जो नेट प्रॉफिट है वाई नेट प्रॉफिट एक लाख रुप है 22,000 रुप है और इसको छोटी रगम कर देते हैं या इसको फिलाल हटा देते हैं क्योंकि आप confused होजेंगे फिलाल के लिए तो मैनेजर को commission देते हैं 22,000 रुप हमारे पास और यहां पर 10% देना है कितना देना है 10% तो हम जो profit आया है जो मैनेजर ने कम आके दिया है उस 22,000 पर मैनेजर को commission जो भी profit आ रख है उस पे दिया गया है यानि पार्टनस को देने से पहले जो कि पार्टनस को तो एप्रूपीशन अकाउंट में देते हैं उसको सेल नी देना पार्टनस को ब्याज देना यह सब बात भी होता है तो उन से पहले के profit को देना है ठीक है जी अब दूसरी बात है में दूसरा मेथट है कमिशन और कमिशन और कमिशन और प्रॉफिट आप्तर चारजिंग्थ सचकुमिशन दूसरा कमिशन देने के पस्चात के लाब पर कमिशन के लाब पर कमिशन कमिशन देने के पस्चात के लाब पर कमिशन है हमने कमिशन देना है बिलकुल देना है लेकिन थोड़ा सा चालाकी चलके थोड़ा सा पैटर्न को बदलके हम कुछ प्रॉफिट कर सकते हैं यह बाइस हजार है इसको बाइस हजार करोड भी तो मान सकते हो जहां बहुत बड़ी बड़ी संस्ता ही होती है चलो इतना ना माने 22 लाक मान लीजिए दो करोड बाइस करोड मान लीजिए तो इस पर कमिशन देना अगर हम थोड़ा सा लेंग्विज में बदलाव कर दे तो देखें फरक आ जाता है क्या फरक है कमिशन अब भी नहीं पर देना है मना नहीं कर रहा लेकिन आप ये थोड़ा सा चेंज आए देखें कैसे पहले 22 हो दिया गए ना अब क्वेशन कहता है कमिशन अन प्रॉफिट आफ्टर चार्जिंग सच कमिशन हमने मैनेजर को कहा मैनेजर हम आपको शुद्ध लाब पर कौनशा सुद्ध लाब जो हमारे घर जाने लाइक ह यानि जिसे मैं लाब के तौगर ले जा सकता हूं उसका 10% आपको कमिशन दुगा ये समझे ऐसे समझते हैं आप मेरे पास जितना पैसा लाओगे कि इस When से मैं आपको कमिशन दूगा तो बताइये कि आ जितना लाओगे सारा में घर लेजा सकता हूं मैनेजर बोला नहीं जी कैसे ले जाओगे क्योंकि मुझे कमिशन भी तो दोगे आमने का बिल्कुल ठीक आपको कमिशन देना मेरे लिए खर्चा है एक्सपेंसिस है तो इस खर्चे को भी देने के बाद यो प्रॉपिट आएगा उस का 10% कमिशन दूँगा मैं आपको देखी क्या मतलब निकला माल लेते हैं कि मैनेजर मेरे पास 22,000 रुपे लेके आया 22,000 रुपे अब ये बताईए क्या ये 22 के 22,000 रुपे मैं अपनी घर ले जा सकता हूँ बिल्कुल नहीं क्योंकि यदि ले जाने लगा मैंने का मैनेजर थैंक्यू मचला मैनेजर कहेगा सर कमाल करे हो आपने नहीं तो कहा था कि आपको 10% कमिशन देंगे ओहो गल्ती हो गया भी देता हूँ तो जब मैं उसे 22,000 में से माल लेता हूँ कि 10% यानि 2200 रुपे बनता है यदि मैं उसे कमिशन दे दूं तो मेरे पास बचेंगे 19,800 रुपे यानि 2200 तो मैं मैंनेजर को दे दूं तो बाकी मेरे पास कितना बचेगा 19,800 रुपे और हमारी कंडीशन क्या थी कि जितना मेरे घर जाएगा जितना मुझे शुद लाव होगा उसका 10% आपको कमिशन दूंगा तो मेरे घर तो 19,800 गया और अगर मैं इसका 10% निकालूं तो मुझे आपको 1980 देना चाहिए है कि नहीं लेकिन अगर मैं 22,000 में से 1980 रुपे ही देता हूँ 1980 रुपे देता हूँ तो ये बच गया 20,020 रुपे 20,020 रुपे अब अगर 20,020 बसते है तो मैं उसको अगर 1980 दूँ वो कहेगा चलो जी ठीक आपकी बात वाले फिर मैनेजर कहेगा सर आपके घर कितने गए मैंने का 20,020 और कहता आपने मुझे कितने दिये 1980 तो कहता जी कहा आपकी बात भी सही बैठी आपने कहा था जितने आपके घर जाएंगे उसका 10% तो मुझे 20,020 का 2,002 रुपे दो तो यह तो बार-बार दिक्कत आ रही है तो इसका समादान क्या आए हम करते हैं इसको solve करते हैं देखिए बचाए प्राफिट बिफोर मैनेजर्स कमिशन मतलब मैनेजर्स कमिशन समझ लीजे कितना है मैनेजर्स कमिशन वाइस है अब देखिए less managers commission जितना भी देना अभी मुझे नहीं पता कितना और उसके बाद जो बचेगा उसको कहेंगे profit आफ्टर मैनेजर्स कमीशन ठीक है और देना कितना है मैनेजर्स कमीशन 10% यह ठीक है 22,000 रुपे मेरे पास लाया मैं उसे 10% कमीशन दूँगा और उसके बाद जो रासी बचेगी वो भी मुझे नहीं पता कितनी है भी वो इतनी होने चाहिए इसके 10% रही कमीशन बैठी देखें, अगर मुझे मैनेजर का कमीशन पता हो अगर मुझे पहले से कमीशन पता तो कहले निए प्रॉपित अजयागा इस सवाब ये कि हुँक हो तो हम यहां पर ओना चलाते हैं। क्या करते हैं माना हो केते हैं हम चोटी क्लास में सीखते थे माना मुल्दन इतना या निए इसे करके चलते हैं तो करें मान लेते हैं कि यह 100 रुप यह तो गलत हो गया कैसे गलत हो गया इसको क्यों मानूं जब मेरे पास ही 22,000 तो मैं क्यों 100 मानूं बिल्कुल ठीक है जब है तो मानने की जुर्ट का है मानना हो तो या तो कमिशन को मानो या यह मानो profit after commission क्योंकि जो चीज निया हो माने ना चलते हैं मान लेते हैं कि यह 100 रुपे है क्या 100 रुपे है Profit after manager commission 100 रुपे है ठीक है थोड़े दिर मान लेते हैं अगर 100 रुपे मेरी जेब में जाते हैं तो बताए मैनेजर की जेब में कितने जाने चाहिए 100 का 10% 10 रुपे तो मैनेजर को मिलने चाहिए 10 रुपे अच्छा अब आगे अगर manager को 10 रुपे जाएंगे और मेरी जेब में 100 रुपे जाएंगे तो बताए मैनेजर मेरे पास कितना profit लेके आया होगा वो लाया होगा 110 रुपे क्या मानते इस बात को कि manager यदी 110 रुपे लाया होगा उसमें से मैने 10 रुपे उसको दिये होगे 100 रुपे अपनी जेब में रखे होगे 100 का 10% 10 रुपी होता है मैनेजर भी खुस है कि ठीक का जितना मेरी जेमे गया उसका 10% और हम भी खुस हैं कि 10% ठीक है अब देखिए अगर मैं simple कहता simple कि मैनेजर आपको 10% commission देंगे तो 110 रुपे का 10% कितना बनता बच्चों 11 रुपे अगर मैं इसको करोड में बात करूं तो जहां 10 करोड बन रहा हुआ 11 करोड बनता है कि नहीं फरक तो इसलिए इतना इसी बात घुमाने से फरक पड़ गया यह हमारे favor में जा रहा है मैनेजर को थोड़ा कम commission जा रहा है तो यह देखिए तो यहां पर यह मैने माना था let's say this this is let let's say मान लोती है माना 100 रुपे अब सारे नहीं मानें अगर यह 100 है तो natural है कि यह 10 रुपे होगा और यह 10 है तो यह 110 होगा कोई बच्चा कहेगा sir मैं 100 की जगा कुछ और मान सकता हूं पिलकुल मान सकते हूं आप इसको 200 मान लो अगर यह 200 है तो 200 का 10% 20 रुपे हो जाएगा और 20 हो जाएगा तो यह 220 हो जाएगा वो तो आपकी मर्जी है कुछ भी माना लेकिन हम ज्यादातर 100 क्यों मानते हैं ताकि इजीली कैलकुलेट किया जासे ज्यादा पच्ड़े में नापस है ना जब मानने लगे तो चलिए अब मेरे पास एक तो ओरिजिनल है प्रॉफिट विफोर मैनेजर कमिशन एक मेरा माना हुए के आधार पर है 110 तो मेरे पास दो है यह तो जब यह दो हो तो ऐसे लिखेंग इफ इफ प्रॉफिट अप्र ने बिफोर इफ प्रॉफिट बिफोर मैनेजर्स कमिशन इस 22,000 थे प्रोफिट ने 110 थे फ्रेयर कमिमिशन इस इकल टॉफिट अ कमिशन इसकोड टॉफि Dash अगर प्रॉफिट बिफोर मैनेजर् stress प्रॉचिए इकल अप्रॉफिट टॉट थे थीख टॉर उटनों इसक्डॉटमिशन इसक्रिए लिखेंगर अगर भ서 प्रॉफिट स is 110 then commission कितना है 10 और अगर profit before manager commission एक रुपया हो अगर 110 रुपय है profit तो commission है 10 रुपय और अगर एक ही रुपया profit हो तो commission भी कम हो जाएगा तो commission होगा 10 और ये नीची आजाएगा by 110 ठीक है न जब 110 रुपया profit होने पर 10 रुपय कमिशन है तो एक रुपया profit होने पर 10 बटा 110 हो जाएगा और यही बात if profit is 22,000 क्योंकि आप तो original आ गया कि यदि 22,000 profit हो तो manager commission कितना होगा तो भाई फिर 10 बटा 110 गोना 22,000 ऐसे होगा ऐसे करके काटें एक जीरो से एकट गई 11 दुनी 22 और 2000 रुपय अब देखें चेक करके देखें अगर हम 2000 रुपय manager को commission देते हैं तो 22 में से दो गई तो क्या बचा 20,000 अब चेक कर लो वो 22 लाया हमने उसे 2000 दिये हमारी जे में 20 बचे और चाए 20 का 10% लगा तो 2000 ही बचा यह था बच्चों इसकी ठीक है बाकी तरीका तो सेम ही था यावे 2000 ओके मुझे लगता है आपको समझ में आ आ गया होगा और नहीं भी आ तो आप इसे दोबारा देख सकते हैं अब हम करेंगे interest on partners loan to the firm यहनि साजेद्वार द्वारा फरम को दिये गए रिण पर ब्यास किसी साजेदार में फरम को जरूरत पढ़ने पर loan दिया है पूंजी तो दिया है capital तो दे रखी है लेकिन और पैसे की जरूरत पढ़ गई ऐसे में किसी partner ने का मैं तो और पूंजी नहीं लगाता क्योंकि पूंजी तो रिश्क में आती है कि अगर कल को business डूप गया तो मेर loan दे सकता हूं और ताकि मुझे ब्याज मिल जाए partnership ने सूचा कि बात तो ठीक है अगर हम भार से लेंगे तब भी हमें ब्याज देना पड़ेगा तो partner को दे देंगे क्या फरक पड़ता है तो यदि कोई partner ध्यान रहे partner की बात कर रहा हूं मैं बाहरवाले नहीं बाहरवाले तो loan देते ही है वो तो अलग है लेकिन यदि कोई साजेदार ही अपनी firm को loan देता है तो क्या करेंगे कैसे treatment और कहां पर करेंगे देखें बच्चों कि partner ने loan दिया है और उसे loan पर ब्याज मिलेगा ठीक है कि ने तो बात यह है कि वो ब्याज business के नजरिये से point of view से business के लिए खर्चा है that is charge against profit लाब उपर परभार है यह हमने पहले discuss किया था किसे परभार कहते है कि जो देने ही देने हैं खर्चे चाहिए लाब हो चाहिए हानी हो उसे कहते हैं परभार और जो लाब साजेदारों में जो बाटा जाता है profit को लाब को लाबों का वितरन ने उसी लाब क लेकिन यहां पर तो यह प्रभार है चाहिए साजेदारी में profit हो चाहिए loss हो कैसी स्थितियों ब्याज देना पड़ेगा अब देखो मालो आप partner भी है और आपने loan भी देख तो बताइए आपको ब्याज मिलेगा कि नहीं loan पर लोन पर तो मिलेगा चाहिए संस्ता को profit हो चा profit मिल जाएगा नहीं हुआ तो अगले साल इंतिजार करेंगे है कि नहीं तो यह बात ठीक है तो इसे हम कहां दिखाते हैं इसे भी profit and loss account में दिखाते हैं एप्रूपिशन अकाउंट में नहीं दिखाते हैं क्योंकि यह लाबों पर भार है प्रभार है ना कि लाबों का नियो rent paid to partner साज़ेदार को दिया गया किराया देखिए बच्चों क्या है अगर किसी साज़ेदार की building है और उसने वह building business को किराय पर दे दी कि चलो business करने के लिए आप मेरी building ले लिए तो अगर उसकी ना होती तो हम भारवाले से building लेते और उसका किराय देते इसी परकार के यहां पर हम partner को किराय दे देंगे तो यह भी जैसे interest on loan था उसी तरह से यह भी charge against profit है लाव उपर पर परभार है इसलिए इसे भी profit and loss account में ही दिया जाएगा क्लियर है profit and loss account से ही इसको दिया जाएगा ना यह लाव का विन्यूज नहीं है तो यह दोनों point clear हो गए अब हम चलते हैं बचो प्रोविजन regarding interest on capital पूझी पर ब्याज के संबन्द में प्रावदा यह क्या है पहले simple पूझी पर ब्याज देना हमने किया था ना साजेदार को पूझी पर ब्याज देना यह लावों का नियोजन है लावों का बटवारा है कहां देते थे हम profit and loss अकाउंट बनाते थे तू इंट्रेस्ट अन पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट्स एज बी सी जो भी था उनको यहां पर देते हैं कि और बाद में यह इंट्रेस्ट कैपिटल अकाउंट में कहां चले जाते हैं किया था ना कि अब सवाल आया है कि इंट्रेस्ट on पार्टनर्स कैपिटल कब देना है किस स्थिती में देना कितना देना है आप कहेंगे सर इसमें भी कोई सोचनी की बात है बिलकुल है आई ये बात करते हैं बचों नमबर एक पूंजी पर ब्याज केवल साजेदारी सलेक में उलेक होने पर ही दिया जाएगा सिंपल अगर पार्टनर्शिब डीड में आपने ब्याज देने के सम्मन्द में कोई प्रावधा नहीं किया है तो ब्याज नहीं मिलेगा मान लेते हैं एक पार्टनर ने ज़्यादा रासी दे रखी थी और पहले से कोई समझोता ही नहीं था इस बारे में ब्याज देने के से पारटनेशिप्डिद में इस बारे में बात नहीं हुई इसलिए उससे ब्याज़ पाने का हक नहीं है चाहे व उत पाना है क्योंकि कुँकान손 नहीं तो यह जो कानून मनाएं ये कानून जो बने हैं इसके आदार परी तो फैसला होता है ठीक है आप चलते हैं दूसरी बार यानि ब्याज देने की पहली सरत है कि नमबर एक सनलेक में तो होना जरूरी है अब नमबर चलते है दो साजेदारी सनलेक में उलेक होने के उपरांत भी यानि पहले तो सनलेक में उसका उलेक चाहिए लेकिन उसके बावजूद भी पूजी परव्याज तभी दिया जा सकता है यदी फरम में लाब उपलब्द हों यदी फरम में लाब है तो दे सकते हों अर्थात हानी होने की दसा मातरा में पुंजी पर ब्याज नहीं डिया जा सकता, यह बड़ी अजीब बात, लाब है तो ब्याज देंगे और लाब की बज़र पहले हानी हो रही हाला कि कहर रखाए कि ब्याज देना है, तो ब्याज नहीं देंगे यानि यह सर्त भी लागू होनी चाहिए पहले डीड में होना चाहिए और उसके बाद आपके पास परियापत मातरा में लाब भी होना चाहिए तेखा दो सर्ते हो गई आप तीसरी सर्त यह तो किलियर होगा अगर लाब है तब तो ब्याज दे देंगे ठीक है और बाई दीवे लाब नहीं है तो तो नहीं देंगे आचाहिए एक सिच्वेशन और भी दुबास अकी है थोड़ा लाब है थोड़ा लाब है तो आई यह उस पर पॉइंट चलते हैं यदि लाब की रासी पूजी पर दिये जाने वाले ब्याज की रासी से कम हो तो सभी साजेदारों को उनकी पूजी पर ब्याज उपलब्द लाब की अधिक्तम सीमा तक ही दिया जा सकता है मतलब माल लेते हैं कि हमने इसको ब्याज तिन हजार रुपे देना है मैं इसे 2000 ये व्यास की बात करता है हमारे पास winners आते क्या पतों होने कि हमारे पासा पॉफित क्यावान मुंक नहीं अीए थी हमचा रूडे याम rublaz या 9000 लगा लिए इसको सही बन जाएगा 9000 है और माल लेते हैं ABC partners की ratio है लावानी बाटने की बराबर है profit and last की ratio बराबर है तो 9000 में से पहले तीनों को 3000, 2000, 1000 ब्यास दिया जाएगा और जो profit बचेगा to profit transferred to capital account कितना भाई A को B को C को क्योंकि total profit बच गया 9000 में से इधर total करेंगे 9000 और यह हो जाएगा 9000, 9000 में से जब यह 6000 जाएगा तो आपका 3000 बचेगा 3000 तीनों में बराबर बढ़ता है इसलिए 1 by 3, 1 by 3 and 1 by 3 1000, 1000 और 1000, clear है? ऐसे मिलेगा अच्छा अगर situation आगी कि by the way आपके पास profit तीन हजार ही हो और आपने देना है ब्याज ही 6000 देना है और लाब तो दूर की बात है ऐसे में profit तो नहीं मिलेगा मैं कहरा हूँ ब्याज भी पूरा नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे? तो मैंने बताए ना कि अधिक्तम सीमा तक जितना आपके पास उपलब लाब है उतना ही ब्याज दोगे फिर तो तीनों को एक एक हजार दे दे? नहीं वही यह तो लाब आनी बट गया नहीं एक हजार एक हजार नहीं देंगे क्योंकि इन तीनों की पूंजी पर जो ब्याज है ब्याज मैंने पुँझी की बात करी है कि इसका ब्याज बनता है 3000 इसका बनता है 2000 और इसका बनता है 1000 तो तीनों का ये इंट्रेस्ट है इसमें रेशो बनाओ रेशो कैसे बनती यदि तीनों की पीछे जितनी 0 कर सकते ये काट दो तो बचा आपका 3 is to 2 is to 1 और तीनों का टोटल करेंगे 3 plus 2 plus 1 6 तो 3 by 6 इसे मिलेगा 2 by 6 इसे 1 by 6 इसे कोई बच्चा कहेगा सर अगर ऐसा ना कट सकता हो तो माल लेते हैं इसका 31 है और इसका 21 है चलो 2 0 तो कटी और अगर 2 भी ना कटती हो चलो ऐसा कर लेते हैं 3 7 और यह हो गया 2 8 कुछ भी हो और यह नहीं कटता तो बच्चे इसका जो टोटल बनेगा दोनों का वही हो जाएगा और इसके नीचे लिख देंगे इसके नीचे लिख के वो रिशो बन जाएगी पर जितना संबह हो उतना काट होगी तो यहां पर 3 is to 2 is to 1 हो गया तो 3 to 1 म मतलब इसे 3 by 6 मिलेगा इसे 2 by 6 मिलेगा इसे 1 by 6 मिलेगा जो भी उपलब्द लाब है तो 3 हजार का 3 by 6 यानि 6 5 जा 5 थरीजा 50 इसको 15 रुपे मिलेगा और इसका वो एक हजार बन जाएगा इसको 500 रुपे ऐसी क्या समझाया अगर लाब ज्यादा है तो पूरा ब्याज मिल जाएगा अगर लाब है ही नहीं तो ब्याज नहीं मिलेगा और अगर लाब कम है किस से कम जितना ब्याज देना है तो सब को कम मिलेगा कितना मिलेगा कैसे मिलेगा उनका जितना ब्याज बनता था उससे रेशो निकाल लो और उस रेशो में उस रकम को बांट दो इस तरही क चीक है बच्चो ये बात थी अब एक बात और चौथा पाइंट है परंतो यदि साजेदारी सनलेक में पूजी पर ब्याज को लाबों पर परभार मानने को कहा जाए यदि क्वेश्चन वाला ही कहता है जी इसे चार्ज अगेंस प्रॉफिट माना जाए लाबों पर परभार म पांते तो देना ही देना है कहा गया हो तो ऐसी दसा में सभी साजेदारों को पूरा पूरा ब्याज दिया जाएगा चाहे फरमे लाब अत्वा हाने की कोई भी दसा क्यों ना हो मतलब हमारे पास प्रॉफिट कितना है ठीठाउस है ठीक है और क्वेश्चन करते हैं नहीं इ इससे प्रभार मानों फर्त आपको इसको पूरा तीन हजार देना पड़ेगा इसको पूरा दो हजार और इसे पूरा वन थाउसं प्रॉजर का लोव क्यों यहां पर वाई लॉस इस्टीबिटिट या profit and loss count by profit by profit sorry loss by loss distributed in A's account and C's account तीनों को बाणते हैंगे आप तीनों की रेशो मेने क्या पताई थी लाव आने की तो बराबर रेशो थी ना स्थी टू नहीं क्योंकि रेशो थो उनकी बराबर मानी थी ना बराबर है तो 1000 1000 एंड 1000 तीनों एक एक हजार रुपे भूबते हैंगे अब एक तरफ यहां 3000 मि तो कुल मिलाके दो हजान मिले जबकि अभी थोड़ी देर पहले हमने कितना दिया थे उसको पंधरा सो देखे फरक आगा तो यह है तो समझगे बच्चों सभी कि क्या करना है इसमें यदि क्वेश्चन कहता है कि लाबों पर परभार माना जाए चार्ज माना जाए तो पूरा में ऐसे बटा जाएगी ठीक है ओके यह हो गया आज का यहां तक तो आज का लेक्चर यहीं पर समात करते हैं उमीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा अगले लेक्चर में फिर से मिलेंगे ओके बाई बाई टेक